Hello my dear students, Uttarakhand board student class tenth and twelfth के लिए एक बहुत बड़ा अपडेट है यहाँ पे। और जो आपके सचिव उत्तराखंड शिक्षा विभाग के आर मीनाक्षी सुंदरम, उन्होंने जो है ये पोस्ट जारी किया है। और ये पोस्ट अब देखेंगे यहाँ पे विषय जो है कोविड नाइन्टीन के परिप्रेक्ष्य में कक्षा दस और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा के संबंध में जो क्या ज्ञापन है, जो निर्देश है, वो यहाँ पे उन्होंने शेयर किया है। तो देखेंगे तो इसमें फर्स्ट पॉइंट उन्होंने ये लिखा है कि जो 4 मई से 22 मई तक के बीच में आपका जो एग्ज़ाम होने वाला था वो पूरी तरीके से स्थगित की जाती है और 1 जून 2021 को परिस्थितियों का पुनः मूल्यांकन और आकलन करते हुए Uttarakhand board परीक्षा की नवीन तिथियों की घोषणा पृथक से की जाएगी। मतलब अब यहाँ पे ये मान के चलते हैं कि हमारा जो एग्ज़ाम है वो जून में जाके होगा। कब होगा? जून में जाके होगा, ये हम यहाँ पे मान के चलते हैं। इसके बाद सेकंड पॉइंट क्लास टेंथ वाले बच्चों के लिए लिखा है उन्होंने। उन्होंने कहा है कि 4 से 22 मई 2021 के के मध्य प्रस्तावित कक्षा 10 की Uttarakhand board परीक्षा रद्द या निरस्त की जाती है। कक्षा 10 की बोर्ड परीक्षा के परिणाम घोषित करने के लिए उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर बोर्ड नैनीताल द्वारा वस्तुनिष्ठ मापदंड मतलब ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया पृथक से तैयार या निर्धारित किए जाएंगे, मतलब तैयार किए जाएंगे। यदि कोई अभ्यर्थी उत्तराखंड विद्यार्थी शिक्षा परिषद सॉरी विद्यालय शिक्षा परिषद द्वारा तैयार मानदंडों द्वारा प्राप्त अंकों से संतुष्ट नहीं होता है तो परिस्थितियाँ सामान्य होने पर यदि कोई परीक्षा उत्तराखंड विद्यालय विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर बोर्ड द्वारा आयोजित की जाती है तो उस परीक्षा में वो सम्मिलित होकर पेपर दे सकता है। सम्मिलित होने का अवसर संबंधित अभ्यर्थी को तत्समय प्रदान किया जाएगा। मतलब अगर कोई भी बच्चा अगर टेंथ के रिजल्ट से संतुष्ट नहीं होता और उनको लगता है कि मैं इससे ज़्यादा मार्क्स ला सकता हूँ एग्ज़ाम देने दे के, तो अगर सामान्य स्थिति रहती है तो वो बच्चे जो है क्लास टेंथ का एग्ज़ाम दे सकते हैं, उनका फिर उनके एग्ज़ाम्स के बेस पे ही रिजल्ट बनेगा। लेकिन ये उनके लिए है जो बच्चे टेंथ के रिजल्ट से संतुष्ट नहीं होंगे। और बाकी क्लास ट्वेल्थ के जो एग्ज़ाम्स है वो आप मान के चलिए एक जून के बाद जाके होगा, एक जून के बाद होगा। तो ये एक बड़ा अपडेट था तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। तो अगर आपको ये न्यूज़ पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। चलिए फिर मिलते हैं ऐसे एक इंटरेस्टिंग एंड जानकारीपूर्ण वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।